State schedule of rate 2022-23, ये 2022-23 का एसएसआर है। अब नया आएगा तो उसके हिसाब से एस्टीमेट बनेंगे। अभी हम इसके हिसाब से एस्टीमेट बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, हमारे पास जो एस्टीमेट बनाना है वो शीट ओपन होनी चाहिए। उसके बाद हमारे पास एक्सेल का एसएसआर ओपन होना चाहिए और उसके बाद हमारे पास पीडीएफ का जो एसएसआर है वो ओपन होना चाहिए। सीक्वेंस हमें रखना है कि पहले एस्टीमेट ओपन होना चाहिए, उसके बाद हमारा एसएसआर ओपन होना चाहिए जो भी करंट रहेगा। अभी फ़िलहाल ये हमारे पास 2022 का 2022-23 जो दो सालों से चल रहा है। और उसके बाद ये देखिए पीडीएफ का एसएसआर है। ये सीक्वेंस रखना है। एक बार आपको काम समझ गया, एस्टीमेट बनाना आ गया तो आप कैसे भी सीक्वेंस रखिए, लेकिन ट्रेनिंग तक आपको ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले जो एस्टीमेट बनाना है वो शीट ओपन होगी। शीट से मुराद भाई हमारा वो फाइल ओपन रहेगी एक्सेल की, फिर हमारा एसएसआर ओपन रहेगा और उसके बाद हमारा पीडीएफ का एसएसआर ओपन रहेगा। अब यहाँ पर देखिए, अभी हमें ये एस्टीमेट बनाना है। जैसे फ़िलहाल हमें डायरेक्ट ये एस्टीमेट नहीं बना रहे हम, लेकिन ये एस्टीमेट बनाना है। तो इसमें कौन कौन सी शीट रहती है ये ज़रा एक नज़र देख लेते हैं हम। तो देखो ये पहली शीट जो होती है वो फ्रंट शीट है, कवर शीट है। उसके बाद की जो हमारी शीट है वो फेस शीट है। उसके बाद हमारा जनरल डिस्क्रिप्शन है जिसे जीडी कहते हैं, इसे जनरल रिपोर्ट भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए जनरल अब्स्ट्रैक्ट है जिसे रिकेपिटुलेशन शीट भी कहा जाता है। उसके बाद हमारी अब्स्ट्रैक्ट की शीट है। अब्स्ट्रैक्ट की शीट के बाद हमारी मेजरमेंट की शीट होती है। मेजरमेंट शीट के बाद हमारा रेट एनालिसिस होता है और रेट एनालिसिस के बाद हमारा जो चीज़ रहेगी, देखिए और कौन कौन सी शीट है। यहाँ पर एक लीड चार्ट दिया हुआ है, तो हमारा क्या रहेगा, लीड चार्ट की जगह हम कॉरी चार्ट बनाएंगे। देखो यहाँ पर ऐसा ये कॉरी चार्ट रहता है एक तरीके का, तो ये बनाएंगे हम। और ये जो लीड चार्ट है हमारा, इस लीड चार्ट को हम रेट एनालिसिस की शीट में बनाएंगे। तो हमारा कॉरी चार्ट पे भी रहेगा ये और रेट एनालिसिस पे भी रहेगा। इस एस्टीमेट के मुताबिक हमने थोड़ा सा चेंज किया, बाकी की चीज़ें हम ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे और हम पीडब्ल्यूडी फॉर्मेट के हिसाब से काम करेंगे। देखो ये जो ड्राइंग होती है ये आखिर में होती है, तो मेरे पास जो पीडीएफ है थोड़ा आगे पीछे हो गया है, तो आपको एक बार फिर से मैं बता दूँ। इधर देखो, यहाँ मैं अगर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मैं एडिट कर सकता हूँ, या मैंने इस देखो ये शीट है समझो, इस पर क्लिक किया तो ये ये ओपन हो गई है, इस पर क्लिक करूँ तो ये ओपन हो गई है। अगर मैं इस पर राइट क्लिक करूँ तो यहाँ पर देखिए ऊपर से तीन नंबर पर रीनेम मिलता है, तो तब भी आप इसे एडिट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर डबल क्लिक करके भी उसे एडिट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो एस्टीमेट का काम शुरू हो रहा है वो कवर पेज से होता है, तो पहली शीट हमारी रहेगी कवर।
तो इसे मैंने कवर कर दिया। दूसरी शीट हमारे यहाँ पर देखो, मैं डबल क्लिक करता हूँ, फंड हेड शीट होती है, फंड हेड। उसके बाद हमारा देखो यहाँ डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ जी डी, हम जी आर भी टाइप कर सकते हैं, जनरल रिपोर्ट। अब देखो यहाँ से एक पहली शीट है, दूसरी शीट है, तीसरी है। अगर यहाँ मेरा सिलेक्शन है और मैं यहाँ क्लिक करूँ तो इसके बाजू में शीट बढ़ गई। देखो अगर मेरा यहाँ सिलेक्शन है और मैं यहाँ क्लिक कर दूँ, देखो यहाँ पे न्यू शीट ऐड करने के लिए, तो इसके बाजू में आई है वो शीट। अब ये मुझे यहाँ नहीं लग रही है, मुझे बल्कि मुझे इसके बाजू में लग रही है। तो देखो यहाँ पे ऐसा प्रेस करना है माउस का बटन और इसे इधर लेके आना है, और देखो इसे प्रेस करके इधर लेके आना है। तो इससे बताने का मकसद ये था कि शीट को इधर से उधर किया जा सकता है। अब देखिए ये जीडी हो गया मेरा। अब यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ रिकैप टाइप करता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, इस पर राइट क्लिक करता हूँ, रीनेम करता हूँ इसे अब्स्ट्रैक्ट। अब मुझे शीट इसके बाद ही लग रही है तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा, इधर सिलेक्शन नहीं करूँगा, नहीं तो मेरी शीट इधर बढ़ेगी। तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ डबल क्लिक करके मेजरमेंट, उसके बाद यहाँ क्लिक करना है और यहाँ डबल क्लिक करके आर ए रेट एनालिसिस, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ टाइप करता हूँ मटेरियल। मटेरियल की जो शीट है वो हम रॉयल्टी चार्जेस के लिए बनाने वाले हैं। अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ टाइप करता हूँ क्वारी। अभी हम एक बार फिर से देख लेते हैं। पहली शीट देखिए कवर शीट है, तो यहाँ पर मैंने ये कवर टाइप कर लिया है। उसके बाद दूसरी शीट हमारी फंड हेड है, तो आप देख सकते हैं कि ये फंड हेड शीट आ चुकी है हमारी। तीसरी जो शीट है हमारी वो जनरल रिपोर्ट की होती है या जनरल डिस्क्रिप्शन भी कहते हैं, तो ये तीसरी शीट होगी हमारी, पिटुलेशन शीट भी कहते हैं। तो मैंने टाइप कर लिया है वहाँ पे रिकैप, यहाँ पर देख सकते हैं आप। उसके बाद हमारी एब्स्ट्रैक्ट की शीट होती है, तो ये एब्स्ट्रैक्ट की शीट है हमारी। एब्स्ट्रैक्ट के बाद देखिए मेज़रमेंट है, तो यहाँ पर हमने मेज़रमेंट भी टाइप कर लिया है। उसके बाद रेट एनालिसिस होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रेट एनालिसिस भी हमारा रेडी है यहाँ पर। उसी तरीके से आप देख सकते हैं एक मटेरियल की शीट है जो हम रॉयल्टी के लिए बनाएंगे और ये रहेंगी हमारी क्वारी चार्ट। बाद में हम एक एक चीज़ को अच्छी तरीके से भी समझेंगे। सबसे पहले जिस शीट पे भी आपको काम करना है, जिस शीट पे भी आपको काम करना है तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले उस शीट पे क्लिक करेंगे तो वो शीट ओपन हो जाती है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे पेज लेआउट है, यहाँ क्लिक करना है, यहाँ पर साइज़ है, यहाँ क्लिक करना है और यहाँ ए फोर ले लेना है।
उसके बाद देखो यहाँ मार्जिन है, यहाँ मार्जिन पे क्लिक करना है, ये नॉर्मल ही रहने देना है, यहाँ पर क्लिक करना है और ये जो हॉरिजेंटल है यहाँ पे क्लिक करके ओके कर देना है। मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ कि एक बार बतलाने से ये समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। तो बहुत सारी शीट है, हर शीट पे मैं बताते चलता हूँ आपको। तो सबसे पहले मैं यहाँ क्लिक करूँगा, अगर मुझे इस पर काम करना है तो। ये देखिए ये होम टैब है, ये पेज लेआउट है, यहाँ पर देखिए साइज़ है, ए फोर करेंगे, मार्जिन पे क्लिक करेंगे, इसे नॉर्मल रहने देंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, इसे हॉरिजेंटल करके ओके कर देंगे। मैंने कुछ भी नहीं किया है, एक नॉर्मल काम कर रहे हैं, बाद में और भी चेंज किया जा सकता है, आराम से काम सीखा जा सकता है। तो ये बेसिक लेवल पे बात हो रही है, यहाँ पर क्लिक करना है। देखिए ये होम टैब है, ये पेज लेआउट है, यहाँ पर साइज़ है ए फोर और ये मार्जिन है, ये नॉर्मल रहने देंगे और यहाँ क्लिक करके हॉरिजेंटल पे क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे। ये जनरल डिस्क्रिप्शन है, साइज़ ए फोर, मार्जिन, यहाँ पर क्लिक करना है, ये जो है यहाँ पे चेक कर देंगे बॉक्स को और ओके कर देंगे। इसी तरीके से ये जनरल एब्स्ट्रैक्ट जिसे रिकैप भी कहते हैं, यहाँ पर देखिए साइज़ है, ए फोर है, मार्जिन है, आखिर में क्लिक करना है, यहाँ क्लिक करके ओके कर देना है। इसी तरीके से ये एब्स्ट्रैक्ट है, यहाँ पर देखिए साइज़ है, ए फोर, मार्जिन, आखिर में क्लिक, यहाँ पर क्लिक और ओके। इसके और शॉर्टकट वगैरह भी होते हैं, अभी हमें उसमें नहीं जाना है। यहाँ क्लिक करेंगे, size, A four, margin, custom margin, देखो यहाँ पर हमने पहले ही कर लिया है इसलिए ओके। यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करना है, ए फोर, यहाँ क्लिक करना है, इस पर क्लिक करना है, यहाँ क्लिक करेंगे, ओके। यहाँ क्लिक करेंगे, साइज़ पर जाएंगे, ए फोर करेंगे, मार्जिन पे जाएंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करके ओके कर देंगे। यहाँ क्लिक करना है, यहाँ क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ, यहाँ पर क्लिक करके ओके करेंगे। ये ट्रेनिंग के तौर पे था, आप बाद में इसे और अच्छे तरीके से भी कर सकते हैं, आपकी ज़रूरत के मुताबिक भी कर सकते हैं। हम काम शुरू करेंगे मेज़रमेंट शीट से। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। अभी ये हमारे सामने जो था ये एस्टिमेट, ये एस्टिमेट था हमारा Municipal Council का और इस, इसका ये नेम वर्क था, नेम ऑफ वर्क था और ये इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट थी। लेकिन हम जो पहला एस्टिमेट बनाएंगे वो सीमेंट कंक्रीट रोड का एस्टिमेट बनाएंगे और सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो देख लेते हैं ज़रा सा, थोड़ा सा काम शुरू करते हैं हम। मुझे जिस शीट पर भी काम करना है उस पर क्लिक करना होता है, तो मुझे मेज़रमेंट पे क्लिक करना है, तो ये मेज़रमेंट आ गया मेरा। ये देखो जो मैं इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे उसका नाम आया है ए वन। अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो देखो ये जी है और ये आठ एट, तो जी एट नाम आया है। अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो देखो ये सी है और ये तेरह है, तो सी थर्टीन नाम आया है। इसे कॉलम कहते हैं ए बी C D, ये कॉलम है, ए एक दो तीन, ये रो कहलाते हैं। और ये जो सिंगल है यहाँ पे जो को इसे सेल कहते हैं। तो ये पहला है मेरा ए वन, यहाँ पर मैं टाइप करूँगा नेम ऑफ वर्क। जो भी नेम ऑफ वर्क रहेगा मेरे काम का, नेम ऑफ वर्क टाइप करेंगे हम यहाँ पर। अभी ये जो नेम ऑफ वर्क मैंने टाइप किया है, इसमें हमें एडिट करना है, करेक्शन करना है, बहुत सारी बातें करना है, इसलिए अभी मैंने सिंपल तौर पर लिख दिया है कि construction of cement concrete road. असल में ये प्रभाग नंबर में हो सकता है, वार्ड नंबर में हो सकता है, और भी चीज़ें हो सकती है, इस घर से इस घर तक हो सकता है, तो बातें बहुत करना है। तो अभी इतना ही याद रखिए कि पहले सेल में हमें नेम ऑफ वर्क लिखना होता है। मेन चीज़ ये है आज हमारे लिए। ये लिख दिया मैंने। उसके बाद एक ये देखो, एक ये अगर ये पूरी बात की जाए दो नंबर की तो ये रो है, तो एक रो छोड़ेंगे या सेल बोलेंगे तो सेल छोड़ेंगे। तो रो, एक रो छोड़कर यहाँ पे टाइप करूँगा मैं मेजरमेंट शीट। आप गौर कर रहे होंगे कि पहला जो था मेरा उसमें मैंने नेम ऑफ वर्क टाइप किया, ये पहला कॉलम में और पहले ही सेल में, इसी तरीके से पहले ही कॉलम में हूँ, लेकिन एक रो छोड़कर मैंने मेजरमेंट शीट टाइप किया है। उसी तरीके से मैं एक और रो छोड़कर यहाँ टाइप करता हूँ item number. Item number type करने के बाद मैं टैब की का इस्तेमाल कर रहा हूँ और आप यहाँ देखेंगे ये मेरे पास एस एस आर है और यहाँ पर देखो लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन ऑफ the item. यहाँ मैं डबल क्लिक करूँगा और इसे ऐसे ड्रैग करके सिलेक्ट करूँगा। कंट्रोल सी करने के बाद ये मेरा जो एस्टीमेट है यहाँ पर मैं डबल क्लिक करके कंट्रोल we करूँगा। उसके बाद देखिए अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो ये देखो ये हाईलाइट होता है। तो मैंने यहाँ क्लिक किया और इसके बिल्कुल कॉर्नर पर देखो मेरा कर्सर कैसे चेंज हुआ टॉप पर, यहाँ डबल क्लिक करूँगा मैं तो ये फिट हो चुका है। मैं यहाँ पर टाइप करूँगा नंबर। उसके बाद मैं एक टैब की कर किया मैंने तो देखो यहाँ दूसरे पे आ जाता हूँ मैं। तो मैं ये दोनों को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये मेरा होम टैब है और मैं इसे मर्ज कर रहा हूँ। ये दोनों मेरा मर्ज हो गया। अब मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, कंट्रोल सी करके मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, कंट्रोल we कर रहा हूँ, उसके बाद यहाँ क्लिक करके कंट्रोल we कर रहा हूँ और ये जो सिलेक्शन हुआ है इसे छोड़ने के लिए मैं कीबोर्ड से एस्केप प्रेस कर रहा हूँ। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, यहाँ टाइप करता हूँ मैं लेंथ। उसके बाद मैं इसे क्लिक करता हूँ, कंट्रोल सी करने के बाद यहाँ क्लिक करता हूँ, कंट्रोल we करने के बाद मैं कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करता हूँ, जिसकी वजह से ये सिलेक्शन छूट जाता है। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, यहाँ पर मैं टाइप करूँगा बी ऑब्लिक डब्ल्यू। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा कंट्रोल सी और यहाँ पर क्लिक करके मैं कंट्रोल we करूँगा, कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करूँगा और यहाँ क्लिक करके डी ऑब्लिक एच ऐसा टाइप करूँगा मैं और टैब की का इस्तेमाल किया मैंने और यहाँ टाइप करूँगा मैं क्वांटिटी। उसके बाद देखिए इसे मुझे थोड़ा बड़ा छोटा करते आता है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पर आना है, इसे प्रेस करना है, इस तरीके से छोटा किया जा सकता है। यहाँ पर ऐसा मैं अगर पूरा सिलेक्शन करूँ और कहीं भी ऐसा देखो मेरा कर्सर किस तरीके से चेंज हो रहा है, अगर डबल क्लिक करो तो देखो इसमें कोई चेंजेस नहीं आए, लेकिन हमें चेंजेस करना पड़ेंगे क्योंकि हमारा देखो ये जो डॉटेड लाइन है और ये बॉटम में जो डॉटेड लाइन है ये इसके अंदर रहकर ही हमें काम करना होता है। तो मैं क्या करूँगा, ये यहाँ पर और एक रो छोड़ूंगा, यहाँ पे टाइप करूँगा एक। उसके बाद देखो यहाँ पर यहाँ क्लिक करूँगा मैं, अभी बतलाने के लिए कोई भी आइटम ले रहा हूँ मैं, यहाँ डबल क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। ये आइटम हमारा अभी मकसद नहीं है, कंट्रोल सी करेंगे और मेरी ये जो एस्टिमेट है यहाँ पे डबल क्लिक करके कंट्रोल we कर देंगे और यहाँ बाहर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ क्लिक किया मैंने और शिफ्ट प्रेस करके ये एल जो है ना मेरा क्वांटिटी से पहले यहाँ क्लिक किया मैंने और उसके बाद ये सिलेक्ट हो जाता है। या मैंने यहाँ क्लिक किया ये बिल्कुल क्वांटिटी से पहले और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक किया तो ये सिलेक्ट हो जाता है। अभी इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है मुझे, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर मैं टाइप करूँगा PWD SSR item number, अभी फ़िलहाल मैं टाइप कर दे रहा हूँ दो पॉइंट एक एक यानी दो पॉइंट ग्यारह। ये चीज़ अलग है, ये चीज़ अलग है, सिर्फ आपको अभी ये ध्यान देना है कि क्या किया जा रहा है। उसके बाद देखो यहाँ नीचे मैं टाइप करूँगा कीबोर्ड से एक, उसके बाद टैब की का इस्तेमाल करूँगा मैं और यहाँ पे टाइप करूँगा एक्स जो कि कैपिटल होगा। अब मैं ये दोनों को सिलेक्शन करूँगा, यहाँ पे देखो कॉपी है, यहाँ कॉपी करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा और कंट्रोल we कर दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा और कंट्रोल we कर दूंगा। ये जो सिलेक्शन है इसे छोड़ने के लिए मैं कीबोर्ड से एस्केप प्रेस कर दूंगा। अब आप देखो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरा कर्सर देखिए किनारे पे किस तरीके से चेंज होता है और डबल क्लिक करूँगा अगर तो देखो ये छोटा हो गया। अब मैं ये दोनों को सिलेक्ट करूँगा, ये दोनों को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर कंट्रोल सी करूँगा। उसके बाद यहाँ कंट्रोल सी करूँगा और कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करूँगा। अब देखिए ये बोलो, ये बोलो या ये, यहाँ पे देखो लेंथ है मेरी, ये बहुत छोटी हो गई है, तो इसे बड़ा कैसे करेंगे और उसमें क्या चेंजेस करना है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो जैसे मुझे ये लेंथ को चेंज करना है ना, ये, ये लेंथ है मेरी और इसे चेंज करना है, तो देखो मेरा कर्सर ऐसा प्रेस, यहाँ पे कर्सर का शेप चेंज हो गया है, माउस का बटन प्रेस करके उसे ऐसा ड्रैग कर सकते हैं आप, तो ये बड़ा हो जाता है। अभी यहाँ पर जो ये है लेंथ, अभी मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ सौ, ये सौ हो गया है। अब मुझे क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और ये देखिए इंक्रीज डेसिमल, ये होम टैब है, ये नंबर का पैनल है और यहाँ पर देखिए इंक्रीज डेसिमल, यहाँ पे एक क्लिक किया तो देखो बढ़ गया, ये दूसरा क्लिक किया तो बढ़ गया, ये तीसरा क्लिक किया तो बढ़ गया। अब गलती से बहुत ज़्यादा हो गए तो क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाजू में देखिए डिक्रीज डेसिमल, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखो ये कम होता जा रहा है। तो मुझे तीन तक रखना है, तीन तक लेंथ का ये जो डेसिमल है तीन तक रखना है। अब मैं यहाँ अगर डबल क्लिक करूँ तो देखो इसकी साइज़ यहाँ कम हो जाती है, अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करूँ तो इसकी साइज़ यहाँ कम हो जाती है। अब मैं ये दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल सी करने के बाद यहाँ क्लिक करता हूँ, कंट्रोल we, यहाँ क्लिक करता हूँ, कंट्रोल we और कीबोर्ड से इसके प्रेस कर देता हूँ। अब ये मुझे चा, चार मीटर का रोड बनाना है तो यहाँ चार मीटर टाइप करने की बजाय देखो सिर्फ मैंने चार टाइप किया, यहाँ दिखाई दे रहा हूँ आपको। उसके बाद टैब की का इस्तेमाल करता हूँ मैं, यहाँ पे एक क्लिक कर देंगे, डबल क्लिक करते हैं यहाँ पर हम, तो ये दुरुस्त हो जाता है। और उसका जो ये खोदकाम रहेगा मैं उसे पॉइंट थ्री करता हूँ, तो देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ किस तरीके से टाइप किया मैंने, और कीबोर्ड से मैं टैब का टैब की का इस्तेमाल कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है। अब मैं टैब की का इस्तेमाल करके यहाँ इक्वल टाइप कर रहा हूँ और टैब की का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब देखिए ये नंबर है, ये नंबर है, ये लेंथ है, ये विड्थ है और ये खोदकाम है, ये इक्वल है। यहाँ डबल क्लिक करेंगे हम तो ये छोटा हो जाता है। अब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और कीबोर्ड से टाइप करता हूँ मैं इक्वल, उसके बाद पी आर, तो यहाँ पर देखिए आपको प्रोडक्ट मिलता है, इस पर डबल क्लिक करना है। उसके बाद देखो ये जो नंबर है हमारा सी में, यहाँ क्लिक करना है और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करना है, ये जो डेप्थ है, और इंटर कर देना है। तो आपके पास देखो ये इसकी क्वांटिटी आ जाती है। इसका अच्छी तरीके से आपको कैलकुलेशन चेक कर लेना होता है। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और देखिए ये यहाँ क्लिक किया मैंने, उसके बाद यहाँ क्लिक किया तो देखिए ये दो डेसिमल हो गया है। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, उसके बाद देखो यहाँ क्लिक करता हूँ, इंटर कर देंगे। इसे बोल्ड किया जा सकता है। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरीके से ड्रैग करता हूँ तो ये सिलेक्ट होता है। गौर से देखिए मैंने यहाँ क्लिक किया, मेरा कर्सर का शेप देखिए कैसा है। माउस का बटन प्रेस करके मैं ऐसा ड्रैग कर रहा हूँ। उसके बाद देखिए ये होम टैब है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखो टॉप एंड बॉटम बॉर्डर, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डेप्थ है, यहाँ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ मर्ज करेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे टोटल क्वांटिटी। उसके बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अगर देखो इस पर क्लिक करूँ अलाइन लेफ्ट, ये लेफ्ट में हो जाएगा। अगर इस पर क्लिक करूँ तो ये बोल्ड हो जाएगा। उसके नीचे यहाँ मैं टाइप करूँगा क्यूबिक मीटर, यहाँ पर मैंने क्यूबिक मीटर टाइप किया। अब देखिए अगर मैं इस पर क्लिक करूँ और यहाँ क्लिक करूँ तो ये राइट में अलाइन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको समझाने के लिए ये किया था, अब मैं यहाँ से इसे डिलीट कर देता हूँ। मैंने उस पर सिलेक्ट किया और डिलीट किया। अब यहाँ पर देखिए मुझे ये डिस्क्रिप्शन लाना है और उसका जो नंबर है P W D S S R item number दो ग्यारह। तो मैं यहाँ पर आता हूँ। अब मुझे दो ग्यारह पे जाना पड़ेगा, तो ये एस एस आर नंबर है हमारा। तो मैं इधर ऊपर करता हूँ इसे और माउस का व्हील करके देखो मैं इस तरीके से काम कर रहा हूँ। अब यहाँ क्लिक करके मैं एरो की का भी इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो इस तरीके से भी काम होता है। देखो ये दो ग्यारह नंबर है। यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, इसे ड्रैग करके इस तरीके से सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पर यहाँ पर देखो इसके सामने मुझे यहाँ चाहिए, तो यहाँ डबल क्लिक करता हूँ मैं और कंट्रोल we करके इधर बाहर कहीं भी क्लिक कर देता हूँ। यहाँ क्लिक करेंगे, शिफ्ट प्रेस करके देखो ये जो इक्वल है यहाँ तक, यहाँ क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद देखिए ये होम टैब है, ये अलाइनमेंट का पैनल है, मर्ज, रैप टेक्स्ट, उसके बाद ये लॉन्चर बॉक्स। यहाँ पे दो ऑप्शन है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। ये जो हॉरिजॉन्टल है यहाँ पर क्लिक करो चाहे यहाँ क्लिक करो, यहाँ क्लिक करेंगे जस्टिफाई। ये वर्टिकल है, यहाँ क्लिक करो चाहे यहाँ क्लिक करो, वही ऑप्शन सामने आते हैं। टॉप करेंगे और इसे ओके कर देंगे। उसके बाद देखो अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो ये देखो ये सिलेक्ट हो रहा है, या नहीं भी करूँ तो इसके बॉटम पे आना है आपको। लेकिन क्या आसानी होती है कि अगर आप यहाँ क्लिक करते हैं तो ये हाईलाइट हो जाता है। इसके बॉटम में मेरा कर्सर देखो कैसा है, माउस का बटन प्रेस करके ऐसा उसे नीचे की तरफ खींचना है, नीचे की तरफ उसे खींचना है। अब देखिए अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ और यहाँ क्लिक करूँ तो ये टॉप काम करेगा, अगर यहाँ काम करूँ तो ये सेंटर में काम करेगा और यहाँ क्लिक करूँ तो ये बॉटम में काम करेगा। अगर यहाँ क्लिक करूँ तो देखो ये हॉरिजॉन्टल काम कर रहा है, तो मुझे ये सेंटर में चाहिए और ये टॉप पर चाहिए, तो ये टॉप हो गया, ये भी टॉप है। अब देखो अगर मुझे कुछ बड़ा करना है ये कॉलम की साइज़ वगैरह, तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा और उसे यहाँ माउस का बटन प्रेस करके ऐसा ड्रैग करूँगा, तो ये पेज के बाहर नहीं जाना चाहिए, ये पेज के अंदर ही रहना चाहिए, ये ध्यान में रखना है आपको। ये थोड़ा सा मैं ऐसा ड्रैग करूँगा तो ये बड़ा होता है। अब देखो मैं यहाँ सिलेक्शन करता हूँ, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ज़्यादा भी क्लिक कर सकते हैं आप यहाँ पर, और यहाँ डबल क्लिक कर सकते हैं, तो जिसकी वजह से इसकी साइज़ बरोबर हो जाती है पेज के अंदर। लेकिन देखो ये पेज के बाहर है अभी भी, इसे दुरुस्त करते हैं। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, शिफ्ट प्रेस करके ये जो देखो हमारा क्वांटिटी है यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये सिलेक्ट हो जाता है। इसे मर्ज करेंगे, रैप टेक्स्ट करेंगे, इसकी साइज़ देखो मैं ऐसा प्रेस करके यहाँ से बढ़ा रहा हूँ, ये वर्टिकली काम करता है, ये बोल्ड हो जाएगा, इसकी साइज़ और कम की जा सकती है इस तरीके से। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ पर हम मन चाहा बॉर्डर दे सकते हैं। फिलहाल अभी मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ क्लिक करूँगा, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करूँगा, उसके बाद मर्ज, रैप टैक्स, बोल्ड। इसकी साइज़ देखो बढ़ाना है तो ये नंबर दिख रहा है ना, यहाँ क्लिक करेंगे तो मनचाही ली जा सकती है, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, अभी हम इतना ही लेंगे। यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, मनचाहा बॉर्डर दिया जा सकता है। अभी हम नॉर्मल तौर पे देख रहे हैं। यहाँ क्लिक करेंगे, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करेंगे, इसे बोल्ड करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसे कोई भी बॉर्डर दे सकते हैं। फिलहाल अभी मैं इसे बॉर्डर दे सकता हूँ। माउस का बटन प्रेस करके अगर ऐसा बड़ा करेंगे तो देखो ये बॉटम पे है, अगर सेंटर चाहिए तो देखो ये वर्टिकली सेंटर में हो जाएगा। इसकी साइज़ थोड़ी कम की जा सकती है ऐसा माउस का बटन प्रेस करके। यहाँ पर एक चीज़ और चेंज करेंगे, कुछ सवालात बताएंगे बत, और पूछेंगे उस तरीके से। तो देखिए ये हमारा आइटम नंबर है तो ये नंबर आ गया, ये डिस्क्रिप्शन है तो ये डिस्क्रिप्शन है, नंबर है ये हमारा, ये नंबर लिखा है हमने, ये लेंथ है हमारी, ये बी और डब्ल्यू है और ये डी है हमारी और ये उसकी क्वांटिटी है और ये है। अभी यहाँ पर देखिए P W D S S R off, यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे ऑफ, जो सन का एस एस आर यूज़ होगा वो यहाँ पे टाइप करेंगे। अभी फ़िलहाल हमारे पास दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस है तो हमने इसे टाइप कर दिया है। यहाँ पर मैं क्लिक करके इसे थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ तो देखिए ये कैसे प्रॉब्लम दे रहा है, पेज के बाहर जा रहा है ये। तो मैं क्या करूँगा, फ़िलहाल ये पेज लेआउट है, इसको थोड़ा सा यहाँ से कम कर दूँगा। देखो नव्वद कर दूंगा मैं तो ये मेरा दुरुस्त हो गया। देखो ये गैप आ रहा है, ये गैप दुरुस्त कर देंगे। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कंट्रोल एस करूँगा तो ये सेव हो जाएगा। कंट्रोल पी करता हूँ मैं, अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ देखो तो ये इस तरीके से जूम इन होता है और इसका प्रीव्यू दिखता है। यहाँ पे मेरा कोई भी प्रिंटर रहने दीजिए, पीडीएफ भी रहेगा तो चलेगा। यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर पीडीएफ पे क्लिक करेंगे और इसे मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ इसलिए डेस्कटॉप और उसके बाद यहाँ पर पब्लिश। तो इस तरीके से देखो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ तो ये शीट इस तरीके से तैयार हुई है हमारी। तो आपने ये याद रखना है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये नेम ऑफ वर्क में भी हमें चेंजेस करना है। Construction of cement concrete road है ना, इन वार्ड नंबर कर देते हैं हम, in ward number one at Pusad, taluka Pusad, district Yavatmal. यहाँ आखिरी में फुल स्टॉप है, उसे निकाल देते हैं और कंट्रोल एस करते तो ये सेव हो जाता है। अब आपको अनम्यूट कर लेना है और मैंने जितनी चीज़ें बताई है उस पर आपको बात करनी है।